दोस्तों प्यार एक ऐसी दुआ है जिसके लिए लोग तरस जाते हैं जिसे प्यार मिल गया उसे सब कुछ नसीब हो गया कहा जाता है कि वो सबसे ज़ादा नसीब वाला इंसान है दोस्तों आप जिसे अपने वश में करना चाहते हैं चाहते हैं कि जिसे आप प्यार करते हैं वो भी आप से बेन तहां प्यार करने लग जाए तो दोस्तों इस दिवाली पर आप एक वशी करण का उपाय कर सकते हैं जिससे आप उस व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं आवा बहुत सारे लोग टोने टोटके जादूई काम दिवाली की रात पर करते हैं तो अगर आप भी दिवाली की रात सिर्फ एक घंटा निकाल कर ये उपाय कर लेते हैं तो आपकी जिन्दगी का प्यार हमेशा हमेशा के लिए आपका हो जाएगा जिस भी व्यक्ति को आप अपने वश में करना चाहते हैं बस आपको उसका चहरा अपने दिमाग में बसा कर हल्दी की एक गाठ से आप कर सकते हैं उसे अपने वश में तो दोस्तों आपको सिर्फ करना क्या है कि आपको एक सूखी हुई हल्दी की गाठ लेनी है और उसके बाद आपको एक万त्र बोलना है ये मंत्र बेहत आसान है मंत्र है ट्लीम-कलीम कामाख्या ट्लीम-कलीम नमहा इस मंत्र का उचारण 11 मिनट तक आपको करना है मुबाइल में या फिर घड़ी में अलाम लगा लीजे और 11 मिनट तक आपको बोलना है क्लीम क्लीम कामाख्या, क्लीम क्लीम नमहा इस मंत्र का उचारण करते जाईए और हल्दी की गाट पर आपको फूकना है हल्दी की गाट पर फूकने के बाद ये गाट अभिमंत्रित हो जाएगी इसके बाद आपको इस गाट को अपने तक्ये के नीचे रख देना है और फिर सो जाना है अगली सुबह आपको उठना है यानि कि दिवाली की अगली सुबह जब आप उठेंगे तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि आपको अपने घर से बाहर जाना है और किसी भी पीपल के पेड के नीचे एक गड़ा खोद कर वहाँ पर आपको हल्दी की काट दबा देनी है दोस्तों इस उपाय में हमें किसी का फोटो नहीं चाहिए हमें किसी का नाम नहीं बोलना है क्योंकि यह हमने कामाख्या देवी को आकरशित करने के लिए उपाय किया है इसके द्वारा आप अपने प्रेमी को आकरशित कर सकते हैं आपके अंदर इतना जादा आकरशन आ जाता है कि जब आप अपने प्रेमी या अपने पती के सामने जाएंगी या फिर जो पुरुष इस उपाय को कर रहे हैं जब वो अपनी प्रेमी का के सामने जाएंगे तो उनकी प्रेमी का खुद बखुद उनकी तरफ आकरशित हो जाएगी इस उपाय के जरीए आप अपने रूठे ह प्यार को मना सकते हैं, अपने प्यार को हमेशा हमेशा के लिए अपनी जिंदगी में आकरशित कर सकते हैं, तो दोस्तों आप भी इस उपाय को कीजिए, अगर आपका कोई सवाल है, तो आप विडियो की स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है, इस पर कॉल कर सकते हैं, और हमसे बात कर सकते हैं, एक बात का ध्यान रखिएगा, हमारे विडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोग अपना नंबर लिख देते हैं, वो फ्रॉड लोगों के नंबर होते हैं, उस नंबर पर कॉल बिलकुल मत कीजिए, आपको कुछ में पूछना है, तो सीधा आप हमें कॉल लगा सकते हैं, दोस्तों आज का ये विडियो मैंने तंत्र शास्त्र के अनुसार आपको उपाय बताया है, जिसको बहुत सारे लोगों ने किया और उन्हें भी उसका फायदा हुआ है, तो आप भी इस दिवाली की रात इस उपाय को जरूर करके देखें, अ झाल करे देखें, जिसको बहुता है।